हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। तो आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। तो देख लीजिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ पोहा। तो देख लीजिए, सबसे पहले कढ़ाई के अंदर तेल डाल दी हूँ। तेल गरम हो रहा है, उससे पहले मैं कुछ डालूँगी इसके अंदर, दिखा दूँ आप सबको। एक छोटी चम्मच जीरा डाली हूँ। जीरा डालने से बहुत अच्छा स्वाद आता है और मतलब तड़के के लिए मैं जीरा इस्तेमाल करी हूँ इस पोहे में। आपको और कोई मसाला पसंद है, जैसे अजवाइन, सौंफ और कुछ तो आप डाल सकते हैं। वैसे तो मैं जीरा और एक कटोरी मैंने ये चूरा ली हूँ। चूरा पोहा एक ही है। तो देख लीजिए, मैं इसे अच्छे से एक से दो पानी साफ़ से धुलूँगी पहले, क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत मिट्टी सी धूल सी रहती है ना, जो बनता होगा चूरा कहीं तो उसका जो सफ़ेद सफ़ेद सा रहता है ऊपर, वो सारा अच्छे से साफ़ से निकाल दूँगी। तब तक के लिए देख लीजिए, मैं प्याज, टमाटर, धनिया, हरी मिर्च, नींबू आधा। नींबू को बताऊँगी कि कब डालना, कैसे डालना है तो आप लोग पूरी वीडियो देखेंगे तो आप सबको पता चल जाएगा। तो हरी मिर्च और प्याज मैंने दोनों एक साथ डाल दी। अब इसे अच्छा हल्का ब्राउन होने तक भूनूँगी अच्छे से। तो तब तक के लिए आप लोग इसी तरह मेरे चैनल से जुड़े रहिए और देखिए। और तब तक मैं वो पोहा जो है चूरा उसे साफ़ से धुल ली हूँ। दिखाती हूँ आप सबको कि धुलने के बाद उसकी अच्छे से सारी पानी निकालना है मुझे। साफ़ से एक से दो पानी साफ़ से धुलूँगी तभी वो साफ़ से धुलेंगे भी, साफ़ हो जाएगा अच्छे से। तो आप सब बताना कि आप लोग मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, जहाँ कहीं से देख रहे हैं, पूरी वीडियो ज़रूर देखना। अब अगर देख रहे हैं, पसंद आ रहा है तो आप लोग लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, लाइक ज़रूर कर दीजिए करिए, क्योंकि आप लोग वीडियो तो देख लेते हैं, लाइक करना भूल जाते हैं, तो ये काम मत करिए। अगर वीडियो अच्छी लग रही है, आप सबको पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर करिए, और अगर नहीं पसंद आ रही है तो कोई बात नहीं है, देखिए वीडियो ज़रूर देखना। तो देख लीजिए मैं अच्छे से साफ़ से इसे एक से दो पानी धुल दी हूँ, सारा पानी इसका निकालूंगी। अभी देखना कैसे पानी इसका छानती हूँ, निकालती हूँ, अभी तो धुल के रख दी हूँ। तब तक के लिए मैं ये प्याज अच्छे से भून रही हूँ। ज़्यादा नहीं लाल करना है मुझे, हल्का ब्राउन करना है, इसलिए मैं थोड़ा सा और इसे भूनूंगी। उसके बाद मैं दिखाती हूँ मसाले में क्या क्या डालती हूँ। मैंने एक मुट्ठी के आसपास ले ली हूँ, इसमें मतलब वो मूँगफली का दाना इसे भून ली हूँ। और अगर आप छिलका हटा सकते हैं तो हटाइए, नहीं हटा पा रहे हैं तो कोई बात नहीं है। मैं मूँगफली के दाना भून के रख ली हूँ पहले से प्लेट में। तो देख लीजिए हल्का ब्राउन हो चुका है, ज़्यादा मुझे नहीं जलाना है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी सबसे पहले जो वो दिखाती हूँ आप सबको। तो देख लीजिए हल्का ब्राउन होने के बाद मैं इसके अंदर सबसे पहले डालूँगी टमाटर। तो मैं इसमें डालने जा रही हूँ टमाटर, देख सकते हैं आप लोग। टमाटर डाल के इसे अच्छे से फिर से मिलाऊँगी, चलाऊँगी, क्योंकि ये बहुत बढ़िया लगता है। सुबह के नाश्ते में आप चाय के साथ खाइए, बच्चों को दीजिए। लंच में भी बच्चे कभी कभार लेकर जाते हैं मेरे, उन्हें बहुत अच्छा लगता है। स्कूल में बच्चों के साथ लंच शेयर करते हैं। तो देख लीजिए नमक स्वाद अनुसार डालना। आज तो सब घर पे हैं, इसलिए मैंने सुबह नाश्ते में यही पोहे बनाई हूँ, क्योंकि छुट्टी पड़ी है बच्चों की। तो इसलिए देख लीजिए कि इसमें नमक कमी डालना, क्योंकि बच्चे नमक, भाई हर घर में अलग अलग हिसाब से नमक खाते हैं। हमारे घर में मीडियम है नमक, इसलिए मैं अपने स्वाद अनुसार डाली हूँ। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा नमक कितना डालना है। उसके बाद मसाले में दिखाऊंगी आप सबको कि मसाले में क्या क्या डालती हूँ, क्या क्या डालना चाहिए इसके अंदर। तो देख लीजिए ज़्यादातर तो मैं मूँगफली के छिलके हटा दी हूँ, देख लीजिए आपको भी दिख रहा है साफ़, बस कहीं कहीं रह गया है क्योंकि वो नहीं जो निकल रहा उसे छोड़ दी। अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप ऐसे भी मूँगफली का दाना का छिलका मतलब सही डाल सकते हैं भुन के।
अच्छे से भून लीजिए। मैं तो ऐसे बिना तेल के मूंगफली का दाना भुनी हूँ, क्योंकि इसके अंदर डालूँगी तो ऐसे ही ऑयली हो जाएगा वो। तो देख लीजिए आप, मैं एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाली हूँ और एक से दो चम्मच डालूँगी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इसमें कलर ज़्यादा आता है अच्छा लगता है कलर देख के। हल्का सा गरम मसाला डाली हूँ, मसाला कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन यहाँ कलर के लिए लाल मिर्च डाली हूँ कि थोड़ा कलर अच्छा आ जाए इसका। और देख लीजिए मैंने पोहा सारा उठा के इसके अंदर डाल दी थी। इसमें डालने से सारा पानी निकल गया और अच्छे से सारा साफ़ हो गया है, सूख गया है। देख लीजिए दाना दाना अलग अलग दिख रहा है इसका खिला खिला, बहुत साफ़ से हो चुका है, पानी सारा निकल चुका है। अब ये बनेगा बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी। तो इसी तरह आप लोग भी अपने घर पे एक बार ट्राई ज़रूर करिए। अगर बनाते हैं तो इस बार मेरी तरह से मेरी रेसिपी देख के आप लोग बनाइए, बहुत बढ़िया बनता है पोहा। तो देख लीजिए इसमें ज़रा सा भी पानी नहीं था, इसलिए मैं अच्छे से इसे भून रही हूँ। अभी इसे थोड़ी देर के लिए मैं चलाऊँगी इधर उधर से, सारे मसाला एक साथ मिला दूँगी। अब अच्छे से भूनूँगी, क्योंकि अच्छे से भुनने पे और बढ़िया अच्छा स्वाद आ जाता है इसके अंदर। आपको अच्छा लग रहा हो तो आप बाद में थोड़ा सा बटर डाल दीजिए, नहीं तो थोड़ी सी इसके अंदर मलाई डाल दीजिए, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं डालूँगी क्योंकि बच्चों को पसंद नहीं आता, नहीं तो डालना है तो डाल दीजिए, अच्छा लगता है मलाई वलाई डालने के बाद। देख लीजिए अच्छे से मैं मसाला सारा मिला दी हूँ। मसाला मिलाने के बाद थोड़ी देर इसे भुनने दूँगी, उसके बाद में मूंगफली का दाना डालूँगी। आप चाहिए तो इसके ऊपर से थोड़ी सी नमकीन डाल दीजिए। तो ऐसा जो भी अच्छा लगे उसके अंदर डाल के खाइए, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। देख लीजिए कलर कितना बढ़िया लग रहा है इसका, और ये कढ़ाई में चिपकेगा भी नहीं, बहुत बढ़िया से भुन जाता है। देख लीजिए मैं मूंगफली डाल रही हूँ, ज़्यादा मूंगफली भी नहीं डालूँगी क्योंकि बच्चे फिर छाँटने लगते हैं, फिर निकालने लगते हैं, इसलिए इतना ही डालो जो खा ले सब लोग और सबको अच्छा भी लगे। तो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप मूंगफली का दाना, नमकीन कुछ भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं ये नींबू जो ली हूँ, लास्ट में नींबू डालना है आपको, तो इसका बीज निकाल के उसके बाद आधा नींबू मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा खट्टा के लिए। खट्टापन अच्छा लगता है इसके साथ, जैसे कि तीखा भी है तो खट्टा भी होना चाहिए, बहुत बढ़िया लगता है। और बहुत बढ़िया बनने के बाद बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो हम आज के नाश्ते में सुबह ब्रेकफास्ट में यही बनाई हूँ और सबको बहुत अच्छा लगता है, हमारे घर में पसंद भी है। तो देख लीजिए मैं इसके ऊपर से धनिया डाल दी। आप देखिए आप लोग कितना अच्छा कलर और कितना बढ़िया लग रहा है मेरा पोहा, देख लीजिए आप सब। आप सबको पसंद आए तो आप लोग लाइक ज़रूर करना। अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, मेरे चैनल से भी नहीं जुड़े हैं तो आप लोग अगर मेरा चैनल आप सबको पसंद आ रही है, आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और मेरी पूरी वीडियो अगर सब्सक्राइब करेंगे तो आपके साथ पास पहुँचता ही रहेगा। देख लीजिए मैं खाने के लिए दे रही हूँ, मेरा पोहा बनके तैयार हो चुका है। गैस मैंने बंद कर दी हूँ। अब अच्छे से बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, टेस्टी बनता है। आप चाय के साथ सुबह में यही बनाइए, देख लीजिए। बच्चों के लंच के लिए बना दीजिए, कभी कभार बच्चों को लंच में बदल के दीजिए ना, उन्हें भी बहुत अच्छा लगता है। मैं तो बदल के लंच देती रहती हूँ बच्चों को, मेरे बच्चे बहुत खुश होकर खाते हैं, क्योंकि मैं लंच एक जैसे दो दिन नहीं देती, अलग अलग ही करके रोज़ देती हूँ। तो इसलिए देख लीजिए मेरा पोहा बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से प्यार सपोर्ट देने के लिए सही दिल से थैंक.